Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS and in the UPSC CSAT paper 2 today we will discuss number formation. Yes, number system के अंदर NUMBER FORMATION काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि NUMBER FORMATION पे बेस्ड क्वेश्चंस एग्जाम में आ जाते हैं। और CSAT के अंदर आपने देखा होगा कि अगर प्रीवियस ईयर का आपने एनालिसिस किया है तो हर बार एक आधा क्वेश्चन आ जाता है, एक क्वेश्चन तो ऑलमोस्ट आ ही जाता है NUMBER FORMATION पे। और काफ़ी इजी सा कंसेप्ट है, अगर इस हम कंसेप्ट को कर लेते हैं तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो हम कर लेंगे। ओके, तो देखिए NUMBER FORMATION की अगर मैं बात करूं तो देखिए अगर मान लीजिए मेरे पास में एक नंबर है, एक नंबर है मेरे पास में, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास में नंबर है 25। ओके, अब ये नंबर कैसे फॉर्म, देखने में मुझे क्या दिखाई दे रहा है, यस दो डिजिट दिखाई दे रही है 2 एंड 5, बट एक्चुअल में ये नंबर कैसे फॉर्म हुआ है, this number is equal to what, this is 20 plus 5। Okay, तो अब देखिए यहाँ पे आपके पास में क्या आ रहा है, 20 प्लस 5 मीन्स व्हाट कि नंबर कैसे फॉर्म हो रहा है आपके पास, कि जो टेंस प्लेस पे जो वैल्यू है उसको हमने मल्टीप्लाई किया है 10 से, प्लस यूनिट प्लेस पे जो वैल्यू है उसके साथ में वो ऐड हो गया। ओके, अब इसी तरह से मान लो मेरे पास में एक नंबर आ रहा है 125, अब ये नंबर कैसे बना, yes this is equal to 100 plus 20 plus 5। Okay, that means what क्या हो रहा है कि जो 100 प्लेस पे जो डिजिट है उस डिजिट को 100 से मल्टीप्लाई किया है, प्लस जो टेंस प्लेस पे जो डिजिट है उसको 10 से मल्टीप्लाई किया है, यूनिट प्लेस पे जो डिजिट है उसको 1 से मल्टीप्लाई किया और सभी को क्या कर दिया, ऐड कर दिया। ओके, तो NUMBER FORMATION में बस इतना सा ही कंसेप्ट है। तो जब भी आपके पास में कोई भी नंबर आता है, कोई भी नंबर पे क्वेश्चन आता है कि हाँ जी जो नंबर है उसको रिवर्स कर दिया है तो ये वैल्यू आ गई है, वैल्यू इंक्रीज हो गई है, डिक्रीज हो गई, इस तरह से आते हैं क्वेश्चंस। तो क्या करना है हमने कि उस नंबर को हम कैसे फॉर्म करेंगे। मान लीजिए मैं कहती हूँ कि मेरा नंबर है एक्स वाई, ठीक है, अब मुझे ये विजिबल हो रहा है एक्स वाई, बट इसका मतलब ये नहीं है कि दो डिजिट्स आपस में मल्टीप्लाई हो रही है कि एक्स और वाई को मल्टीप्लाई कर दिया, नहीं। क्या हो रहा है हमारे पास में number will be ten x plus Y. अगर कहते हैं कि इस नंबर को रिवर्स कर दिया, रिवर्स कर दिया, दैट मीन्स कि जो डिजिट्स हैं वो रिवर्स हो गए। जब डिजिट्स रिवर्स हो गए तो अब हमारे पास में नंबर क्या हो गया, this will be ten Y plus X. Okay, yes, same way अगर मेरे पास में 3 डिजिट का नंबर है, कोई 3 डिजिट नंबर मेरे पास गिवन है X Y and Z, in that case what will be the number, number actual में क्या है, this is hundred X plus ten Y plus Z.
Clear? And if we reverse the number, if the in that case this is Z Y X, that means कि जो डिजिट्स को रिवर्स करने के बाद नंबर बनेगा वो क्या होगा, 100 Z plus 10 Y, yes, and plus X. Clear? Just ये एक छोटा सा कंसेप्ट है, इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्जाम के अंदर। तो आई होप सभी को कंसेप्ट क्लियर है, सभी को कंसेप्ट क्लियर है, इसके अंदर किसी को कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो, क्लियर? अब देखते हैं क्वेश्चन कैसे आते हैं इसके अंदर। यस, क्वेश्चन, अब देखो ये है क्वेश्चन क्या है, the difference between the two digit number and the number obtained by interchanging the position of the its digit is 36। Yes, क्या कहे कि डिफरेंस किसका, दो डिजिट का जो नंबर है वो, और अगर उसके डिजिट्स को एक्सचेंज कर देते, इंटरचेंज कर देते हैं, ठीक है, तो दोनों का जो डिफरेंस है that is 36। Now what is the question, find the difference between the two digits of the number. Digits का आपको, अ, बताना है डिफरेंस। ओके, तो अब देखो अगर मैं कहूँ कि मेरे पास में जो नंबर है, नंबर क्या है, एक्स वाई। अब एक्स वाई मीन्स ये नहीं है कि दोनों को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, दोबारा से मैं बता रही हूँ, पहले जो नंबर है फॉर्म क्या होगा वो आपको देखना है, ठीक है। तो there the number will be ten x plus Y, this is the actual number. Okay, और रिवर्स अगर हम कर देंगे इसके डिजिट्स को तो after reversing, yes, after interchanging position of digits, अब नंबर क्या हो जाएगा, ten Y plus X. Okay, ये पॉइंट क्लियर है। अब यहाँ पे कहा है कि दोनों का डिफरेंस जो है that is equal to 36, that means कि this minus this, ten x plus Y minus ten Y plus X. अब जब डिफरेंस की बात करेंगे तो यहाँ पे भी ध्यान रखना है आपने कि ये जो वैल्यू यहाँ पे माइनस आ रहा है तो बेटा ये भी माइनस में आएगा। ओके, तो वैल्यू क्या आ गया आपके पास में 36, बिकॉज अगर मैं इस ब्रैकेट्स को रिमूव करती हूँ तो वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, yes, this will be ten Y minus X is equal to 36। Okay, तो कितना हो गया ये, nine x minus nine Y is equal to 36। अगर हम 9 को बाहर कॉमन निकालते हैं तो वैल्यू क्या आ गई, x minus Y is equal to 36, 9 इसके साथ में कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, कितना आ गया, x minus Y is equal to 4। Okay, तो डिफरेंस कितना आ गया आपके पास में, 4 डिफरेंस आ गया, and this will be the answer. अब यहाँ पे अगर आपको कंसेप्ट क्लियर है तो इतना कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, इतना कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। हमेशा ध्यान रखो कि अगर सिंपल डिफरेंस गिवन है, डिफरेंस गिवन है, इन दैट केस हमेशा ये वाला जो इक्वेशन है ये बनेगी क्या, nine into x minus Y. अब यहाँ पे आपके पास जो भी डिजिट्स का डिफरेंस गिवन है, जैसे यहाँ पे 36 है, सीधा 9 से डिवाइड कर दो, आपके पास में आंसर आ जाएगा 4, ठीक है। अगर यहीं पे 27 होता तो आंसर आ जाता आपके पास में 3, यहाँ पे 18 होता आंसर आ जाता आपके पास में 2।
ओके, क्लियर, कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, क्लियर है बिल्कुल। अब देखिए, यस, अब CSAT के अंदर यही क्वेश्चन आया हुआ था 2018 के अंदर, 2018 के अंदर क्वेश्चन आया हुआ था आपके पास में ये। अब देखो क्या है ये question, the sum of the digits of two digit number is 8, दोनों डिजिट्स का सम आपके पास में गिवन है, and the difference between the number and that formed by reversing the digit is 18। अब रिवर्सिंग द डिजिट इसने गिवन है। अभी मैंने आपको बताया कि अगर हमारा कंसेप्ट क्लियर है तो जब भी रिवर्सिंग का डिफरेंस गिवन होता है तो सिंपल हमारे पास में जो इक्वेशन है वो क्या बन के आते हैं, nine into x minus y, okay, और जो भी वैल्यू आपके पास में गिवन है वो, ओके, मीन्स हमारे पास में डिफरेंस आ जाता है टू, सम ऑफ डिजिट्स आपके पास गिवन है कितना, 8, that means x plus y is equal to 8, okay, तो यहाँ से हमें मिल गया क्या, x की वैल्यू आ गई बेटा 5 और y की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास 3। तो नंबर क्या आ गया हमारे पास में, यस, नंबर क्या था हमारे पास, एक्स वाई हमने कंसीडर किया था, NUMBER FORMATION बनी हमारे पास ten x plus y, okay, that means what कि नंबर कितना आ गया हमारे पास में 53। हाँ जी बताओ, बिल्कुल सिंपल हो गया, सिंपल हो गया। एक बार दोबारा से रिपीट करूं, देखो बेटा ये कैसे आया, उसने क्या कहा है, अगर मैंने कहा कि नंबर है मेरा कितना एक्स वाई, ठीक है, तो एक्स नंबर एक्चुअल में क्या हो गया, this is ten x plus y. After reversing अगर मैं देखूं क्या हो जाएगा नंबर मेरे पास में टेन वाई प्लस एक्स। अगर हम दोनों का डिफरेंस देखते हैं तो डिफरेंस क्या आ गया, ten y minus x, and this is equal to what, yes 18। Okay, कितना आ गया हमारे पास में, nine x minus nine y is equal to eighteen, that means x minus y is equal to 2। Okay clear. तो अब ये हमारी सारी स्टेप्स बच गई, डायरेक्ट हम यहाँ पे आ गए। अब यहाँ पे भी आने के बाद में अगर मेरे पास में कभी भी वैल्यू आती है, एक बार माइनस एक बार प्लस है, तो कैसे फाइंड आउट करोगे, इन दोनों को ऐड करो, nine eight plus two ten, ten divided by two five, ठीक है। दूसरी डिजिट क्या आ जाएगी, एट माइनस टू, एक बार हमने प्लस किया, दूसरी बार क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, eight minus two six, six by two is equal to three. Okay, number क्या था, ten x plus y, ten x that means कि फिफ्टी प्लस थ्री दैट मीन्स कि फिफ्टी थ्री। हाँ जी बताइए, कोई डाउट इसके अंदर, बिल्कुल क्लियर है। This question was asked in CSAT 2018, 2018 के अंदर क्वेश्चन आया हुआ था। देखो NUMBER FORMATION पे बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, क्या स्किप करना चाहिए हमें, नहीं करना चाहिए, don't skip the easy part. Okay next देखिए, यस, नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन इसी तरह का क्वेश्चन आया था, कब? अभी CSAT 2021 के अंदर, अगर आप लोगों ने चेक किया हो तो। अब यहाँ पे देखो क्या, the difference between two digit number and the number obtained by interchanging the position of the digits is 54। 54 given है आपके पास में। दैट मीन्स व्हाट कि हमारे पास में इक्वेशन क्या बन गई, is equal to 54, x minus y is equal to क्या हो गया, नौ छह चौवन, 6। क्लियर? हाँ जी क्लियर। अब देखो आपके पास में गिवन क्या है, कह रहे consider the following statements, the sum of the two digits of the number can be determined only if the product of the two digit is known. कह रहे कि अगर प्रोडक्ट गिवन है तो ही हम फाइंड आउट कर सकते हैं, एक तो ये है, ठीक है। दूसरी स्टेटमेंट है कि the difference between the two number can be determined. अब डिफरेंस तो हमने डिटरमाइन कर लिया, दैट मीन्स कि ये तो बिल्कुल हमारे पास में करेक्ट है। अब फर्स्ट को हमने चेक करना है, तो फर्स्ट को वेरीफाई करने के लिए देखो हमारे पास में डिफरेंस है बेटा 6, डिफरेंस दो डिजिट का कितना है 6, एक्स माइनस वाई मेरे पास में आ गया, ठीक है। दैट मीन्स कि मेरे पास में जो वैल्यूज है वो क्या आ जाएंगी। यस, अगर मैं फर्स्ट केस करके देखूं तो मेरे पास में अगर x की वैल्यू है 9, ठीक है, x की वैल्यू है 9 और y की वैल्यू है 3, तो मेरे पास में क्या बन गया, यस, तो हमारे पास में जो नंबर का डिफरेंस है वो कितना आ रहा है 6। अब अगर यहाँ पे हम देखें कि दोनों का सम, तो सम कितना बनेगा, 12 बन रहा है, इस केस में बन गया। बट जरूरी तो नहीं है कि यहाँ पे वैल्यू मेरे पास में 9 आएगी, ठीक है ना। ऐसा भी तो हो सकता है कि मेरा जो नंबर है वो ऐसे हो 8, 8 एंड 2, ये भी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है 7 एंड 1, ओके, ऐसा भी हो सकता है 6 एंड 0। क्लियर। अब दोनों केसेस में सम डिफरेंट डिफरेंट बन रहा है। इवन यहाँ पे आपके पास में डिफरेंस गिवन है, अब इसमें ये भी नहीं गिवन है कि हाँ जी जो नंबर है वो ऐसा भी तो हो सकता है इंटरचेंजिंग के बाद में, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारे पास में नंबर ये भी हो सकता है 28, हमारे पास नंबर 17 भी हो सकता है। दैट मीन्स कि टोटल अगर हम देखें तो 7 नंबर्स बन रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ये नहीं गिवन है कि जो नंबर है आफ्टर इंटरचेंजिंग जो नंबर है दैट इज ग्रेटर और स्मॉलर, ओके, दैट मीन्स कि इसमें से कोई भी नंबर बन सकता है आपका। मीन्स व्हाट कि अब हम देखो सम फाइंड आउट कर सकते हैं, सम नहीं कर सकते। इस केस के अंदर अगर मैं सम देखूं तो यहाँ पे 12 बन रहा है, यहाँ पे 10 बन रहा है, यहाँ पे 8 बन रहा है, यहाँ पे 6 बन रहा है। हाँ, अगर प्रोडक्ट गिवन है, क्या कह रहे हैं, the sum of two digits of number determine only product of two digit given. अगर प्रोडक्ट गिवन है, अगर यहीं पे कहता है कि हाँ जी प्रोडक्ट कितना है 27, तो हम कह देते हैं कि हाँ जी ये वाला नंबर है, ठीक है, और हम क्या कहते हैं कि सम इतना बन रहा है।
Clear? That means what कि क्या है कि the sum of two digits of number can be determined only if the product of the two numbers is known. That means कि ये भी हमारे पास करेक्ट है, तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, बोथ 1 एंड 2। क्या आ गया, बोथ 1 एंड 2। क्लियर? हाँ जी, तो देखिए NUMBER FORMATION इंपॉर्टेंट है, टू, अ, 21 के अंदर भी आया हुआ था क्वेश्चन और 18 में भी आया हुआ था। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, ध्यान से समझेंगे क्वेश्चन को क्या है, क्या है। If the places of last two digit of three digit number are interchange then a new number is greater than the original number. अब जो न्यू नंबर है that is greater than means कि नया वाला नंबर ग्रेटर है कितना, by 36 is obtained. What is the difference between the last two digits? Okay, question is clear. अब देखो अगर मैं कहूं कि मेरा नंबर क्या है X Y Z, X Y Z means देखने में मुझे डिजिट्स ऐसे दिखाई दे रही है, एक्चुअल में मेरा नंबर क्या है, this is hundred x plus ten Y plus Z. Okay, if the place of last two digits, two digits interchange हो रहे हैं, दैट मीन्स कि इंटरचेंज के बाद क्या बन रहा है नंबर, जेड वाई। ओके, तो अगर NUMBER FORMATION देखें तो क्या बनेगा आपके पास में, ten Z plus Y. Then a new number is greater than the original number, means this is greater, greater में से स्मॉलर को माइनस करोगे, दैट मीन्स कि hundred x plus ten Z plus Y minus hundred x minus ten Y minus Z and this is equal to 36। 100 से 100 कैंसिल आउट हो गया, क्या आ गया आपके पास, nine Z minus nine Y is equal to 36। That means कि Z minus Y is equal to 4। Okay, तो डिफरेंस क्या आ गया आपके पास में, 4 आ गया। क्लियर? हाँ जी, 3 डिजिट्स गिवन है तो अभी घबराना नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, देखो वही हो रहा है। अब यहाँ पे भी हम डायरेक्टली कर सकते थे, बट समझाने के लिए मैंने आपको बताया कि हाँ जी इस तरह से वैल्यूज बनेंगे। ओके, नेक्स्ट देखो, यस नेक्स्ट CSAT 2020 का क्वेश्चन है। CSAT 2020 का क्वेश्चन है, क्या था, let X Y Z be a 3 digit number where x plus Y plus Z is not multiple of 3, then X Y Z plus Y Z X plus Z X Y is not divisible by, क्या कह रहा है, नॉट डिविजिबल बाई। ओके, तो अब पहले देखो एक्स वाई जेड, अगर मैं बात करूँ एक्स वाई जेड की तो मेरे पास में नंबर क्या बनेगा, this is hundred x plus ten Y plus Z. Okay, अगर हम बात करें Y Z x, Y Z x that means क्या हो गया, hundred Y plus ten Z plus X. और अगर हम बात करते हैं जेड एक्स वाई तो क्या हो गया, hundred Z plus ten X plus Y.
अब सभी के बीच में क्या है, सम है, प्लस है। अगर मैं सभी को टोटल करती हूँ तो मेरे पास वैल्यू क्या आई, hundred x, ten x plus x, hundred eleven x plus hundred eleven y plus hundred eleven z. Okay, ये बन गया नंबर हमारा। हंड्रेड इलेवन को कॉमन निकाल लेंगे हम, कॉमन निकाला कितना आ गया आपके पास में, x plus y plus z. That means कि अगर हम सम देखें, इसका भी अगर हम मल्टीपल करते हैं तो ये वैल्यू आ गई three into thirty seven into x plus y plus z. अब यहाँ पे हमारे पास में फैक्टर्स क्या आ गए, three thirty seven x y plus z. Okay, means what कि ये जो मेरा नंबर है कौन सा, ये this is divisible by three, divisible by three and divisible by thirty seven and divisible by x plus y plus z. इन तीनों से क्या है, डिविजिबल है। अब क्वेश्चन क्या है, नॉट डिविजिबल, तो किससे डिविजिबल नहीं है, नाइन से डिविजिबल नहीं है। ओके, सो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास में, नाइन। क्लियर है बिल्कुल? हाँ जी, कोई डाउट इसके अंदर? बिल्कुल क्लियर है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 2017 का क्वेश्चन है, या CSAT 2017 का क्वेश्चन है, NUMBER FORMATION पे बेस्ड। ओके, क्या है, a two digit number is reverse, reverse कर दिया। The larger of the two number is divided by the smaller one. Larger को स्मॉलर से कह रहे हैं कि डिवाइड कर दिया। Then what is the largest possible remainder, largest possible remainder. अब ये आपको फाइंड आउट करना। क्वेश्चन क्लियर है? अब देखो टू डिजिट का नंबर है, अगर मैं कहूँ कि मेरे पास में जो नंबर है वो क्या है, एक्स वाई, ठीक है। अब अगर हम बड़े से बड़ा नंबर लेते हैं तो क्या हो सकता है, ये हमारे पास में ऐसा हो सकता है कि x की वैल्यू क्या होगी, नाइन ले सकते हैं। उस केस के अंदर ही आपके पास में क्या होगा, यस, लार्जेस्ट पॉसिबल नंबर निकालना है ना रिमाइंडर का, तो हम लार्जेस्ट पॉसिबल नंबर ही ले लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो x की वैल्यू मैंने ले ली नाइन, ठीक है। तो अब मेरे पास में जो नंबर है, नंबर क्या हो जाएगा, yes this will be ninety plus y, ninety plus y. अब अगर मैं हम डिजिट्स को कर देती हूँ रिवर्स, अगर हम रिवर्स कर देते हैं, अब मेरे पास में नंबर क्या बनेगा, हाँ जी नंबर क्या बनेगा आपके पास में, yes this will be ten y plus nine. ये है हमारे पास बिगर नंबर, ठीक है। ये क्या बनेगा, स्मॉलर नंबर। अब क्वेश्चन क्या है, the larger of the two number is divided by the smaller one, means कि इस 90 प्लस वाई को अगर मैं डिवाइड कर देती हूँ किससे, टेन वाई प्लस नाइन से, ठीक है, तो बताओ रिमाइंडर क्या बचेगा। और ये भी क्या कह रहा है, लार्जेस्ट पॉसिबल कह रहा है। अब यहाँ पे हमने ध्यान रखना है कि y की वैल्यू हम क्या लें। अगर बेटा y की वैल्यू हम लेते हैं स्मॉल, स्मॉल वैल्यू लेते हैं, तो उस केस के अंदर अगर मान लो देखो, अगर मैं y की वैल्यू लेती हूँ यहाँ पे वन, ठीक है, तो ये हो गया क्या नाइन्टी वन, नाइन्टी वन को नाइनटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा उन्नीस चौके छिहत्तर, ठीक है, तो हमारे पास में रिमाइंडर काफ़ी कम बचा। अब दैट मीन्स कि अगर मैं ज़्यादा लेती हूँ तो भी मेरे पास में रिमाइंडर कम बचेगा। देखो ज़्यादा लेके देखते हैं, मैंने इसको ले लिया नाइन, ठीक है, इसको मैंने y की जगह पे वन लिया, रिमाइंडर मेरे पास में काफ़ी ज़्यादा बच गया, ठीक है। अगर वन मैंने वन लिया तो कितना बन गया देखो नंबर, यस, अगर y की वैल्यू मैं वन लेती हूँ तो कितना आ गया है मेरे पास में नाइन्टी वन बाई नाइन्टी, उन्नीस पाँच पचासी, उन्नीस पाँच पचानवे, उन्नीस चौके छिहत्तर, छिहत्तर है तो रिमाइंडर बच गया बेटा हमारे पास में फिफ्टी। क्लियर? हाँ जी, यही बचेगा रिमाइंडर। क्लियर? अब देखो दूसरे केस में अगर मैं मैक्सिमम वैल्यू लेती हूँ, मैक्सिमम वैल्यू लेते हैं तो हमारे पास में वैल्यू क्या बनेगी, दिस विल बी नाइन्टी नाइन, ठीक है, y की वैल्यू मैंने ले ली नाइन, अब ये भी क्या बनेगा फिर नाइन्टी नाइन, रिमाइंडर क्या बच गया हमारे पास में वन। मीन्स क्या है कि अगर हम ज़्यादा वैल्यू लेते हैं तो भी रिमाइंडर कम बच रहा है हमारे पास में, कम लेते हैं तब भी कम बन रहा है। दैट मीन्स कि मिड की वैल्यू लेनी पड़ेगी, है ना, तो मिड लेके देखते हैं। अगर मैं लेती हूँ इसको फोर, y को लेते हैं हम फोर, तो क्या बन गया आपके पास में ninety four divided by forty nine, that means कि जो रिमाइंडर है, रिमाइंडर कितना बचेगा आपके पास, दिस विल बी फोर्टी फाइव। ओके, यस, अगर हम y की वैल्यू को लेते हैं हम फाइव, तो हमारे पास में वैल्यू क्या बन गई ninety five divided by fifty nine, that means कि जो रिमाइंडर है, रिमाइंडर कितना बचेगा आपके पास में फोर्टी फोर, हाँ जो sorry this will be thirty four. Okay, thirty six बेटा कितना बचेगा थर्टी सिक्स। दैट मीन्स कि जो लार्जेस्ट पॉसिबल रिमाइंडर है वो कितना बन रहा है हमारे पास में फोर्टी फाइव, तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे आपके पास forty five will be the correct answer. Okay, थोड़ा सा एक बात का ध्यान रखो कि सी सेट के अंदर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, थोड़ा सा आपको, अ, कंफ्यूज करने की कोशिश करेंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना, सिंपल देखो कि हाँ जी अगर हम नंबर को फॉर्म करते हैं नंबर मेरा ये बनेगा, ठीक है, रिवर्स करेंगे डिजिट्स को तो नंबर ये बनेगा, बस। अब उसके बाद तो आपको जो कंडीशन गिवन है उस कंडीशन को चेक करना है। ओके, क्लियर? तो ध्यान रखो कि अगर हम y की वैल्यू ज़्यादा लेते हैं तो भी रिमाइंडर कम बचेगा, y की वैल्यू कम लेते हैं तो भी रिमाइंडर कम बचेगा, ठीक है। दैट मीन्स कि मैक्सिमम रिमाइंडर कब आएगा, जब मिड में वैल्यू होगी, और अगर मिड देखते हैं तो मिड वैल्यू आ रही है बेटा y की फोर, फोर और फाइव दोनों मैंने आपको चेक करके बता दिया, तो यहाँ पे हमारे पास में रिमाइंडर बच गया forty five. Okay, yes, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, देखिए क्या है। यस, अगेन टू थाउजेंड सेवनटीन का ही क्वेश्चन है। क्या है? There are two digit number, the difference between the number and the one obtained by reversing is always twenty-seven.
How many such maximum two digit numbers are there? हाँ जी, कह रहे कितने नंबर्स हो सकते हैं। मीन्स व्हाट कि जैसे मुझे ये पता चला कि नंबर और उसकी डिजिट्स को रिवर्स करने के बाद जो नंबर आ रहा है दोनों का डिफरेंस गिवन है, दैट मीन्स कि सीधी सी कंडीशन क्या आ गई मेरे पास में, ये आ गई। यस, अगर मेरा नंबर है ये, that means ten x plus Y, reverse किया, नंबर क्या बन गया हमारे पास में? यस, अभी मैंने आपको समझाई है ये कंडीशन, दोबारा से रिपीट कर रही हूँ। क्या हो गया, ten y minus x, difference अगर निकालेंगे तो क्या बन गया हमारे पास में? Yes, difference will be equal to what, nine x minus nine y and this is equal to, that means x minus y की वैल्यू क्या आ गया आपके पास में, थ्री। अब क्वेश्चन आपसे ये नहीं पूछा गया कि नंबर क्या है, क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि कितने मैक्सिमम टू डिजिट नंबर बन सकते हैं। डिफरेंस कितने का आ रहा है बेटा, difference is equal to three. Three का डिफरेंस देखो आप, हाँ जी, थ्री का डिफरेंस देखिए तो यहाँ पे अगर हम थ्री का डिफरेंस देखते हैं तो यहाँ पे x minus y means x की वैल्यू क्या है, ग्रेटर ले रहे हो आप, y की वैल्यू में क्या ले रहे हो, स्मॉलर ले रहे हो। पहले नाइन से लेते हैं, नाइन सिक्स, डिफरेंस इज थ्री, ठीक है, eight five, difference is three, seven four, difference is three, six three, difference is three, five two, difference is three, four one, difference is three. Clear? हाँ जी, क्या आ रहा है हमारे पास में, डिफरेंस किसके इक्वल आ रहा है? हाँ जी, थ्री के इक्वल आ रहा है। तो टू डिजिट नंबर्स हमारे पास में कितने बनेंगे इस केस के अंदर अगर हम देखें तो, यस, टू डिजिट नंबर हमारे पास में कितने बनेंगे बेटा? Yes, this will be six number. Okay, clear है? हाँ जी, एक बार अगर कंफर्म करना तो इस तरह से चेक भी कर सकते हो आप। अगर मान लो मैं इसमें से सिक्सटी नाइन को माइनस करूँ तो कितना आएगा, देखो ट्वेंटी सेवन आएगा। क्लियर? तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितने बन रहे हैं हमारे पास में नंबर, टोटल सिक्स बन रहे। कह रहे how much such maximum two digit numbers are there, तो there are six number, so the answer will be none of the above. Okay, clear है सभी को? कोई डाउट आ रहा हो इसके अंदर, किसी को कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो इसके अंदर? ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a number consist of three digits of which the middle digit is zero and the sum is four. If the number formed by interchanging the first and last digit is greater than the number itself by one ninety-eight, then the difference between the first and last digit is. Yes, two thousand eighteen का क्वेश्चन है। यस, टू थाउजेंड एटीन का क्वेश्चन। अब यहाँ पे क्या क्या है, मिडिल जो डिजिट है वो क्या है, जीरो। अगर मैं कहूँ मेरा नंबर क्या है, एक्स जीरो वाई, ओके, अगर हम नंबर को रिवर्स कर देंगे तो नंबर क्या बन गया, एक्चुअल अगर हम नंबर देखें तो ये क्या हो गया हमारे पास, हंड्रेड एक्स प्लस वाई, और अगर हम इसको देखें तो ये हमारे पास में नंबर क्या हो गया, hundred y plus x. Okay, अब यहाँ पे उसने क्या कहा, and their sum is four. Sum is four means कि sum of digits is four, means x plus Y की वैल्यू किसने क्या कही है, फोर। ओके, क्लियर। अब दूसरा यहाँ पे उसने क्या पॉइंट कहा है कि if the number formed by interchanging the first and last digit is greater than, means this number is greater, यही कहा है, this number is greater, greater that means कि ग्रेटर में से जब मैं स्मॉलर को माइनस करती हूँ तो डिफरेंस किसके इक्वल आ रहा है बेटा, yes this is one ninety eight. That means what, ninety nine y minus ninety nine x is equal to one ninety eight. Ninety nine common आ गया, y माइनस एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, टू। एक्स प्लस वाई की वैल्यू हमारे पास है, ठीक है, यस, एक्स प्लस वाई की वैल्यू हमारे पास है, y प्लस माइनस एक्स की वैल्यू हमारे पास है, y माइनस एक्स की वैल्यू हमारे पास है two. Now what we want to find out, कह रहा है कि the difference between the first and last digit. अगर हम फर्स्ट और लास्ट डिजिट की वैल्यू की बात करें तो y की वैल्यू क्या आ गया आपके पास में, थ्री। Y की वैल्यू क्या है हमारे पास, थ्री आ गया, और हमारे पास में बेटा x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x is equal to one. अगर हम डिफरेंस देखें तो डिफरेंस किसके इक्वल आ गया, थ्री माइनस वन, टू के इक्वल आ गया। So answer will be option B two. आपसे ये नहीं पूछा गया कि नंबर क्या है, आपसे ये पूछा गया है कि डिफरेंस क्या है फर्स्ट और लास्ट डिजिट का। तो डिफरेंस क्या है ये, हाँ जी, अगर आपसे पूछा जाए what is the number, number पूछा जाए तो यहाँ पे हमारे पास में नंबर क्या बनेगा आपके पास, यस वन जीरो थ्री। क्रॉस चेक करने के लिए चेक करते हैं, ठीक है। अगर हम रिवर्स करते हैं तो नंबर क्या बन रहा है, थ्री जीरो वन। अब देखो दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, yes this will be one ninety eight, और यही तो गिवन था। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a two digit number is nine more than four times the number obtained by interchanging its digits. Then if the product of two digit in two digit number is eight, then what is the number. अब आपको नंबर फाइंड आउट करना है, यहाँ पे क्या करना है, नंबर फाइंड आउट करना है। A two digit number is nine more than four times the number obtained by interchanging the digits. Four times ज्यादा है किससे, नंबर इंटरचेंजिंग इट्स डिजिट। हमारे पास में नंबर है एक्स वाई, दैट मीन्स क्या हो गया, ten x plus y. Interchange करने के बाद नंबर क्या बन गया, वाई एक्स, दैट मीन्स कि टेन वाई प्लस एक्स। अब कंडीशन दोबारा से रिपीट करते हैं, क्या कह रहे हैं, a two digit number, two digit number is this one, is 9 more than 4 times the number interchanging the position. Okay, 9 more, ये कहा गया आपको, क्लियर। अब इसको देखते हैं हम, ये हो गया ten x plus y is equal to forty y minus four x is equal to nine. ये वैल्यू बन गई बेटा आपके पास में, yes this will be six x minus thirty nine y is equal to nine. अब देखिए, यस, अब हम क्या करेंगे यहाँ पे, उसने दूसरा जो पॉइंट क्या करा, if the product of two digits in the two digit number is 8, अगर प्रोडक्ट 8 है दैट मीन्स कि मेरे पास में डिजिट क्या हो सकती है, 4 और 2 हो सकती है, ठीक है, या फिर 8 और 1 हो सकती है। दोनों वैल्यूज पुट करके देखो, अगर हम 4 पुट करते हैं 9 नहीं आ रहा, बट अगर हम 8 पुट करते हैं, 8 पुट करते हैं तो देखो ये कितना आ रहा है आपके पास में, ये हो गया 48 and this is 39 and this is equal to 9। Okay, that means की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास में, 8 एंड 1, मीन्स x की वैल्यू आ गई बेटा हमारे पास 8 और y की वैल्यू है आपके पास में 1। दैट मीन्स की नंबर क्या हो गया हमारे पास 81। So answer will be 81। Okay, by option भी कर सकते हैं आप इस तरह क्वेश्चन को, क्योंकि यहाँ पे देखो दो ही ऑप्शन आ रही है जिसके अंदर प्रोडक्ट क्या आ रहा है हमारे पास में 8 बन रहा है, बट आगे फर्दर इसको चेक करने के लिए तो बेटा ये कंडीशन लगानी पड़ेगी ना आपको। ओके, यस, नेक्स्ट देखिए, yes, next question again previous year का क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए क्या है, यूपीएससी का ही है बट CSAT का नहीं है। देखो क्या है, when the digits of two digit number are reversed the number increased by 27. Number increase हो रहा है किससे, 27 से। The sum of the two digit number is, अब देखो नंबर है हमारे पास में एक्स वाई, ठीक है, रिवर्स करने के बाद बन गया ये, दैट मीन्स कि ten x plus y and this will be ten y plus x. अब यहाँ पे देखो एक पॉइंट है, क्या कह रहा है वो कि number is increased by 27, that means what कि ये जो नंबर है, ठीक है, this is the bigger number, this is the smaller number, means कि यहाँ पे हमारे पास में क्या आ गया, nine y minus x is equal to 27, means y minus x की वैल्यू क्या आ रही है आपके पास में, 3 आ रही है। पॉइंट इज क्लियर? हाँ जी, point is clear. Means what, यहाँ पे कह रहा है कि, आ, जब हम उसको रिवर्स कर रहे हैं तो नंबर इंक्रीज हो रहा है, रिवर्स करने के बाद में नंबर इंक्रीज हो रहा है, मीन्स व्हाट कि हमारे पास में ये वाली जो डिजिट है y, y is greater than x, ओके, अब हम नंबर्स बनाते हैं। अब सबसे पहले अगर हम देखें कि x की वैल्यू ले ली मैंने वन, सबसे पहले अगर हम वन लेते हैं तो दो, दो y है, y की वैल्यू क्या आएगी आपके पास में, दोनों का डिफरेंस थ्री के इक्वल है, दैट मीन्स कि कितना आ गया आपके पास फोर्टीन। क्लियर। दूसरा नंबर क्या हो गया, अगर इसको टू लेंगे this will be five three six four seven five eight six nine. Okay, अगर मैं इसको ले लेती हूँ सेवन तो ये बेटा कितना हो जाएगा टेन, तो ये थ्री डिजिट का नंबर हो जाएगा, दैट मीन्स कि इसको तो हम ले नहीं सकते, तो ये नंबर हो गया। अब बट क्वेश्चन क्या है, the sum of the two digit numbers, इसमें जितने भी नंबर इनका सम क्या है, इनका सम आपको फाइंड आउट करना है। क्लियर। सम करो, सम वैल्यू क्या हो जाएगी, this will be nine nine and six fifteen, fifteen and fifteen, thirteen, thirty, thirty nine. Okay, ये हो गया आपके पास में twenty, two forty nine. So two forty nine will be the correct answer. Clear? हाँ जी बताओ, कोई डाउट इसके अंदर, किसी को कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो? बिल्कुल क्लियर है। सो आंसर आ गया आपके पास में two forty nine. I hope number formation पे इस तरह से अगर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो कर लोगे, नहीं रुकेगा हमारा क्वेश्चन। देखो अभी हमारे एग्जाम में काफ़ी टाइम है, तो जो जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ना, डेली एक एक कंसेप्ट भी करोगे तो भी हो जाएगा आप लोगों का। ओके, और Number System तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेरी कोशिश है कि हर एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आप लोगों को मैं कराऊं। तो ये एक, अ, फ्री वार्म अप कोर्स है जिसके अंदर exam specific concept and exam specific questions मैंने डिस्कस किए हैं, तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मैंने पूरे सिक्स सेवन ईयर्स के अ, डिस्कस किए हुए हैं, तो आप उनको भी ले सकते हो। तो उसके लिए भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज का भी लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन के अंदर। ओके, इसके अलावा अगर पर्टिकुलर टॉपिक आप लेना चाहते हो, जैसे आप कहते हो कि हाँ जी पूरा मेरे को तो Number System ही चाहिए, तो आप वो भी ले सकते हो। उसके लिए कहाँ जाना है, माइक्रो कोर्सेज के अंदर जाना है। Okay, so it was all for today, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you.